विश्व स्वास्थ्य संगठन ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा निर्मित दूसरे मलेरिया वैक्सीन को प्रीक्वालिफाइड कर दिया। वैक्सीन का नाम क्या है? A F N शून्य चार vaccine, B R इक्कीस वैक्सीन, C B इक्कीस वैक्सीन, D A S शून्य एक वैक्सीन। आंसर आर इक्कीस वैक्सीन। एक्सप्लेनेशन। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने मलेरिया के लिए प्रीक्वालिफाइड टीकों की अपनी सूची में आर इक्कीस मैट्रिक्स एम मलेरिया वैक्सीन को शामिल किया है। इस वैक्सीन को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा विकसित और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा निर्मित किया गया है। अक्टूबर 2023 में WHO ने बच्चों में मलेरिया की रोकथाम के लिए इसके इस्तेमाल की सिफारिश की थी।
कौन सा देश 2027 से लोहा, स्टील, एल्यूमीनियम, सिरेमिक और सीमेंट पर कार्बन बॉर्डर टैक्स लागू करेगा? A United Kingdom, B Canada, C Japan, D France. Answer United Kingdom. Explanation. United Kingdom 2027 से लोहे पर कार्बन बॉर्डर टैक्स लागू करेगा। यूरोपीय संघ के बाद यूनाइटेड किंगडम सरकार ने 2027 से लोहा, स्टील, एल्यूमीनियम, सिरेमिक और सीमेंट पर कार्बन बॉर्डर टैक्स लागू करने का फैसला किया है। इससे यूके उद्योग को डिकार्बोनाइजेशन में निवेश करने का विश्वास मिलेगा। हाल ही में केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के आई टर्मिनल दो टी दो को दुनिया के सबसे खूबसूरत हवाई अड्डों में से एक के रूप में मान्यता दी गई है। ये कहाँ स्थित है? A Ahmedabad, B Chennai, C Lucknow, D Bengaluru. Answer Bengaluru. Explanation. Bengaluru के केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के आई टर्मिनल दो टी दो को दुनिया के सबसे खूबसूरत हवाई अड्डों में से एक के रूप में मान्यता दी गई है। इसे यूनेस्को के प्रिक्स वर्सेल्स द्वारा इंटीरियर के लिए विश्व विशेष पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। यह यूनेस्को से ऐसी मान्यता प्राप्त करने वाला एकमात्र भारतीय हवाई अड्डा बन गया है। प्रिक्स वर्सेल्स पुरस्कार वैश्विक स्तर पर वास्तुकला और डिजाइन के क्षेत्र में उत्कृष्ट उपलब्धियों का सम्मान करने के लिए दिए जाते हैं।
ओलंपिक कांस्य पदक विजेता का नाम बताएं जिसने 21 दिसंबर को नई दिल्ली में कुश्ती से संन्यास की घोषणा की है। A Vinesh Phogat, B साक्षी मलिक, C Bajrang Punia, D Babita Kumari. Answer साक्षी मलिक। Explanation. Olympic कांस्य पदक विजेता साक्षी मलिक ने 21 दिसंबर को नई दिल्ली में कुश्ती से संन्यास की घोषणा की। साक्षी ने रियो 2016 ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया और अपने ओलंपिक डेब्यू में ही कांस्य पदक जीता। ये किसी महिला पहलवान द्वारा जीता गया भारत का पहला ओलंपिक पदक था। साक्षी मलिक ने आखिरी बार 2022 में बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स में महिलाओं के बासठ किलोग्राम वर्ग में हिस्सा लिया था और स्वर्ण पदक जीता था, लेकिन उसके बाद से उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में भाग नहीं लिया है।
निम्नलिखित में से किसे प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2023 प्राप्त हुआ? A Havells, B Bajaj, C Polycab, D Crompton. Answer Crompton. Explanation Crompton को प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2023 मिला। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने Crompton Greaves Consumer Electricals Limited CGCEL को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2023 प्रदान किया। क्रॉम्पटन को यह उपलब्धि उसके स्टोरेज वाटर हीटर के लिए वर्ष 2023 के सबसे अधिक ऊर्जा कुशल उपकरण की श्रेणी में मिली। ये पुरस्कार ऊर्जा कुशल नवाचारों के प्रति क्रॉम्पटन की प्रतिबद्धता को दर्शाता है।